बिजली के बिजली नहीं आती थी आपके जानकारी के लिए बता दू ऐक बड़ी अच्छी बात है पूरी दुनिया में भारत भारत में नहीं पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा CCTV कैमेरे दिल्ली में है न्यू यॉर्क, वाशिंग्टन, टोकियो, लंडन, पैरिस अब दिल्ली में हम जो काम कर रहे हैं यह कोई चोटी मोटी बात नहीं है, यह भारत से कंपेर नहीं कर रहे हैं हम पूरी दुनिया में यह विदेशों के अख़बार में छपदा जब हमारी सरकार बनी दिल्ली में कहीं CCTV कैमेरे नहीं होते थे किसी गली में, साथ, आठ साल के अंदर पूरी दिल्ली में इतने CCTV कैमेरे लगा दिये, हर गली के अंदर CCTV कैमेरे लग गए है बिजली आती है 24 घंटे, पावर कट तो नहीं लगता जनरेटर तो नीची होता, इनवरटर तो नीची होता पहले चाहिए होता था, हमारी सरकार बनने के मेरे को याद है 2014 में 15 में सरकार बनी थी 7-7-8-8 घंटे के पावर कट लगते थे बिजली जाया करती थी अब नहीं लगते 24 घंटे इंतिजाम कर दिया बिजली का और बिजली के बिल तो नहीं आते होंगे फ्री होगी बिजली पूरे देश में दो ही राज्ये आसे हैं जहां फ्री बिजली मिलती है दिल्ली और पंजाब पंजाब में भी अपनी सरकार है पंजाब में भी बिजली फ्री हो गई दिल्ली में भी बिजली फ्री हो गई और यह कोई जादू से कम नहीं है 24 घंटे बिजली आती है फ्री में बिजली आती है ये जादू है जादू है कि नहीं है बाकी मैं पूरे देश में घुमता रहता हूँ मैं मध्यपरदेश गया था 36 गड़ गया था राजस्तान गया था मैं घुमता रहता हूँ भाई साथ वहां तो बिजली के बिल आते हैं बिजली नहीं आती, अभी हर्याना भी क्या था, इतने किसी के 10 जार का बिल, किसी का 15 जार का बिल, दो कमरे का मकान है, बस दो बल्ब है, ट्यूब लाइट है, पंखा है, एक फ्रीज है, एक टीवी है, और 10-10 जार के बिल आ रहे हैं, और बोले जी 8-8 गंटे बिजली नहीं तो मैंने उनको भी बोला, मैंने का उमारी सरकार लेक्शाइओ, चोबीस घंटे बिजली दे दूगा, और फ्री बिजली दे दूगा, मिर को जादू आता है, उपर वाले ने वर्दान दिया हुआ है, और केवल केजरी वाल को दिया है, कि 24 घंटे बिजली दे सकता हूँ, और फ्री विजली दे सकता हूं